डे आठ, सुख शांति की देवी है महागौरी। आज इन्हें नारियल चढ़ाए, सभी समस्याएं होंगी दूर। नवरात्रि की अष्टमी तिथि को देवी के महागौरी रूप की पूजा की जाती है। कैसे पड़ा माता का नाम महागौरी, क्या है इसके पीछे की पौराणिक कथा और देवी का पसंदीदा भोग क्या है? चैत्र नवरात्रि का समापन बस होने ही वाला है। आज चैत्र नवरात्रि की अष्टमी तिथि है और इस दिन शक्ति की देवी माँ दुर्गा के आठवें स्वरूप महागौरी की पूजा अर्चना की जाती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार महागौरी की पूजा से भक्तों के सभी पाप धुल जाते हैं और उन्हें अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। देवी भगवत पुराण की माने तो देवी माँ के नौ स्वरूप है और सभी आदिशक्ति का ही अंश है, लेकिन भगवान शिव लॉर्ड के साथ उनकी अर्धांगिनी के रूप में देवी महागौरी हमेशा विराजमान रहती है। कैसा है देवी महागौरी का स्वरूप? महागौरी का वर्ण गौर यानी सफेद है और इनके वस्त्र और आभूषण भी सफेद रंग के हैं। मां महागौरी की चार भुजाएं हैं। उनका एक दाहिना हाथ अभय मुद्रा में है और दूसरे हाथ में उन्होंने शक्ति का प्रतीक त्रिशूल पकड़ा हुआ है। मां के बाएं हाथ में डमरू है और नीचे वाला हाथ वर मुद्रा में है, जिससे वह भक्तों को वरदान देती है। त्रिशूल और डमरू दोनों शिवजी के भी अभिन्न अंग है, जो महागौरी के स्वरूप का भी हिस्सा है। महागौरी का वाहन बैल है, जो भगवान शिव का भी वाहन है। देवी का यह रूप बेहद शांत और सौम्य है। महागौरी की पूजा का महत्व देवी महागौरी को धन, वैभव और सुख शांति की देवी माना जाता है। अष्टमी तिथि के दिन कन्या पूजन भी किया जाता है, तो वही कुछ लोग नवमी तिथि के दिन भी कन्या पूजन करते हैं। देवी के महागौरी रूप की सच्चे मन से पूजा अर्चना करने से शारीरिक क्षमता के साथ ही मानसिक शांति, मेंटल पीस भी मिलती है। माता के इस स्वरूप को अन्नपूर्णा भी कहा जाता है। ऐसी मान्यता है कि देवी महागौरी की पूजा से सिर्फ इस जन्म के ही नहीं बल्कि पुराने पाप भी नष्ट हो जाते हैं और व्यक्ति की सभी समस्याएं दूर हो जाती है। महागौरी की पूजा विधि और भोग। देवी महागौरी की पूजा भी नवरात्रि के अन्य दिनों की ही तरह करें। सुबह स्नान आदि करके देवी माँ का ध्यान करें, उन्हें फूल चढ़ाएं, माँ के समक्ष दीप जलाएं, माँ को सफेद रंग के वस्त्र अर्पित करें क्योंकि माँ को सफेद रंग पसंद है। फिर माँ को रोली कुमकुम, फल, फूल और मिष्ठान अर्पित करें, माँ की आरती करें और मंत्रों का जाप करें। इस दिन बहुत से लोग कन्या पूजन भी करते हैं। अपने सामर्थ्य अनुसार नौ कन्याओं और एक बालक की पूजा करें, उन्हें भोजन कराकर उनका आशीर्वाद लें। जहां तक माता के भोग की बात है तो आज अष्टमी तिथि के दिन महागौरी को काले चने और नारियल का भोग अवश्य लगाएं। भोग लगाने के बाद नारियल को प्रसाद के रूप में सभी को बांटे। महागौरी की कथा। पौराणिक कथा के अनुसार भगवान शिव को पति रूप में पाने के लिए देवी ने कठोर तपस्या की थी, जिससे माता को महान गौरव प्राप्त हुआ और इसे इनका नाम महागौरी पड़ा। हालांकि कठोर तपस्या की वजह से माता का शरीर काला पड़ गया था। देवी की तपस्या से प्रसन्न होकर शिवजी ने इन्हें स्वीकार किया और उन्हें गंगा स्नान करने के लिए कहा। तब देवी विद्युत के समान अत्यंत कांतिमान गौर वर्ण की हो गईं, इसलिए भी इन्हें गौरी कहा जाता है। देवी के इस रूप की प्रार्थना करते हुए देव और ऋषिगण कहते हैं, सर्वमंगल मंगले शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते।